तो भाईयो हम सब को जिसका इंतिजार था वो ओफिशली आज हो गया है आज स्माकडाउन के में इवेंट के भशर में ब्लड लाइन के अनदर मेंबर जेकाब फाटू ने ओफिशली डब्लो डब्लो ए में अपना डेब्यू कर लिया है और अपने डेब्यू पर ही उनने रैंडी ओर्टन, केविन ओविंस एन अनदिस्पूटेड इनिवर्सल चैंपिन कोरी रोड्स को भी डिस्ट्रोई कर दिया और जेकाब फाटू के डेब्यू से सच में न्यू ब्लड लाइन बहुत जादा खतरनाक हो गई है तो भाईयो कैसे हैं आप लो, आज मेरे पास WWE से रिलेटेड बहुत सारी न्यूज और अपडेट्स हैं तो वीडियो में लाज तक बने रहे हैं लेकाब फाटू के WWE में डेब्यू के बाद रियूमर सीयर आ रही है कि WWE उनका मैच केविन ओविन से करवा सकती है समर स्लैम में जाकर तो क्या आप इस मैच को देखने में इंट्रेस्टेड होंगे आप अपनी राय हमें कमेंट में पता सकते हो और भाई साब आज फाइनली ड्रू मैकेंटायर ने अपना बदल ले ही लिया जैसा कि आप जानते ही होंगे कि CM Punk ने अपना स्मैक डाउन में रिटर्न किया था और उन्हें कुछ खास ऐसा अनौन्स भी नहीं किया अपना सेगमेंट खत्म करने के बाद CM Punk वहां से चले भी जाते हैं और भाईयो रैंडी ओर्टन ने उन रिमर्स को डिनाय कर दिया है कि वह अपना हील टर्न करेंगे उसके बाद वह कोडी पर अटैक करेंगे और उनको चैलेंज करेंगे उनके अंडिस्पूटेड उनिवर्सल चैंपेंशिप के लिए और आज के लास्टन फाइनल अपडेट यह है कि भाई जेरो न्यूस के तरफ से ट्विट आया है कि WWE इंटरनली समर स्लैम के लिए सोलो सीकोवा वर्सेज रोमन रिंक्स के मैच को लेकर डिसकस कर रही है लेकिन अभी WWE का फाइनल डिसीजन क्या हो गई यह अभी कनफर्म नहीं किया जा सकता क्योंकि अभी समर स्लैम को होने में बहुत टाइम है और अब जब कि जेकाप फाटू ने अपना डेब्यू कर लिया है तो चांसेज हो सकते हैं कि WWE अपने प्लान में कुछ चेंजिस कर ले बाकि 99% चांसेज है कि समर स्लैम में रोमन वर्सेज सोलो का ही मैच होगा तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बता सकते हो तो आज के लिए इतना ही अब आप से मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर